Hello friends, welcome to my YouTube channel Education Adda. आज मैं आपके लिए एनसीईआरटी के क्लास सिक्स की साइंस का चैप्टर थ्री लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, इस चैप्टर थ्री का नाम है तंतु से वस्त्र तक। और आप लोगों ने अगर chapter one and chapter two नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के उस वीडियो को भी देख सकते हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, चैप्टर थ्री जो है तंतु से वस्त्र तक, इसमें यह बताया गया है कि जो कपड़े वगैरह बनते हैं वो कहाँ से आते हैं, उसमें कहाँ से रेशे बनते हैं, कहाँ से जूट, पटसन, कपास वगैरह का इस्तेमाल करके कपड़े बनते हैं। तो जैसा कि एन सी ई आर टी में क्या है कि दो बूझो एंड पहेली, ये दो बच्चों की बातें हमेशा उसमें होती है। ये जो बूझो और पहेली नाम के उसमें दो बच्चे हैं, इनकी हमेशा उसमें बातें होती हैं। तो इसमें क्या है कि बूझो और पहेली जो है, उन्होंने एक स्कूल में, उनके स्कूल में एक प्रतियोगिता आयोजित की थी और विज्ञान प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में, तो विज्ञान प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में उन लोगों ने प्रथम स्थान जीता और उसके बाद उनको पुरस्कार में कुछ पैसे मिले। तो उन्होंने सोचा कि अपने माता-पिता के लिए चलो कुछ पैसे से हम क्या करते हैं, कुछ कपड़े खरीद लेते हैं। तो उन्होंने कपड़े खरीदने के लिए निश्चय किया। तो वे कपड़े की दुकान पर गए, लेकिन वहाँ पर अलग-अलग टाइप के कपड़े देख करके वो कंफ्यूज हो गए कि अब हमको समझ में नहीं आ रहा है कि कुछ कपड़े जो हैं वो सूती हैं, तो कुछ ऊनी हैं, तो कुछ कृत्रिम रेडीमेड हैं, तो कुछ उसमें, कुछ उसमें उसके पास जो है दुकानदार के पास ऊनी मफलर है, तो कहीं शॉल भी है, तो दुकानदार के पास बहुत सी रेशमी साड़ियाँ भी हैं। तो बूझो और पहेली जो थे वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, वो अत्यधिक उत्तेजित दिखाई दे रहे थे और उन्होंने इन विभिन्न कपड़ों को स्पर्श किया और उसके बारे में जानकारी प्राप्त की और अंत में उन्होंने क्या किया, एक ऊनी मफलर और एक सूती साड़ी खरीदी अपने मम्मी पापा के लिए। तो इस तरह से ये इसमें बताया गया है कि कपड़े जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं। ऊनी भी हो सकता है, सूती भी हो सकता है, उसमें रेशमी भी हो सकता है, तो बहुत सारे टाइप्स के कपड़े होते हैं। तो कपड़े की दुकान का भ्रमण करने के पश्चात पहेली और बूझो ने अपने आसपास में विभिन्न प्रकार के वस्त्रों को ध्यान से देखना प्रारंभ किया। तो उन्होंने देखा कि बेडशीट हो गई, कंबल, चादर, मेज, पोश, तौलिया, डस्टर, ये सभी क्या हैं, विभिन्न प्रकार के कपड़ों से बने हैं। यहाँ तक कि उनके जो बस्ते हैं जो जो बैग है उनका, वो भी बस्ते और बोरे भी किसी प्रकार के वस्त्र से ही क्या है, बने हुए हैं। इन्होंने इन सभी वस्त्रों की पहचान सूती, ऊनी, रेशमी अथवा संश्लिष्ट या फिर इसको हम लोग रेडीमेड कह सकते हैं, उनके रूप में की। क्या आप भी इन वस्त्रों में से उसकी पहचान कर सकते हैं? तो वस्त्रों में क्या होती है? विविधता होती है। थ्री पॉइंट वन में बताया गया है कि वस्त्रों में क्या होती है? विविधता होती है। तो उन्होंने एक्टिविटी फ़र्स्ट फ़र्स्ट में फ्रेंड्स इसमें बस यही बताया गया है कि दर्जी के दुकान के पास जाना है बच्चों को और उसमें से जो भी डिफरेंट टाइप्स के कपड़े होते हैं उनको कलेक्ट करना है और उनमें क्या करना है, एक टैग लगा करके, एक लेबल लगा करके उसमें ये दिखाना है कि कौन सा सूती है, कौन सा रेशमी, कौन सा ऊनी और कौन सा किस चीज़ का बना हुआ है, तो ये उसको पता करना है। तो एक्टिविटी थर्ड में, फ़र्स्ट में यही बताया गया है। इस टाइप से एक्टिविटी सेकेंड जो है इसमें क्या दिखाया गया है कि जैसे सूती कपड़े जो होती हैं उनका टुकड़ा क्या करना है, चुनना है और उसमें जो टैग लगा है लेवल फ़र्स्ट में, उसमें से जो धागा होता है उसको खींच कर देखना है कि क्या हो रहा है, धागा उसमें से बाहर निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। जैसे धागा या जिसको हम लोग तागा कुछ लोग बोलते हैं, उसको उसमें क्या करना है, उसमें ढूँढने का प्रयास करना है और उसको बाहर खींच के देखना है। यदि कोई ढीला धागा दिखाई ना दे तो पिन अथवा सुई की सहायता से उसको क्या करना है, खींचना है बाहर की ओर। और यह देखते ही कि तागों को एक साथ व्यवस्थित करने पर वस्त्र से आ, मतलब जो है करने पर वस्त्र क्या है इसको बना है। ये इससे बस ये पता चला है कि जो कपड़े बने हैं वो क्या कर बने हैं, छोटे छोटे मतलब कि धागे के कलेक्शन से मिलके एक कपड़ा बन गया। तो ये तागे किससे बनते हैं, अब इसको ये जानना है। तो जो तागे बनते हैं उसके बारे में अब अब जानना है तो क्या है उसको उसको जानने के लिए यहाँ पर एक्टिविटी थर्ड को बताया गया है। तो एक्टिविटी थर्ड में क्या है, तंतु के बारे में जानना है। जैसे फ्रेंड्स ह्यूमन बॉडी होती है तो ह्यूमन बॉडी में भी टिश्यूज़ होते हैं, सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट होता है। वैसे ही क्या है, कपड़े बनाने के लिए भी तंतु का इस्तेमाल होता है। तो तंतु से ही कपड़े जो है वो धागे के रूप में बनते हैं, सॉरी तंतु जो है वो धागों के रूप में, फिर धागों से क्या बन जाता है, कपड़े बन जाते हैं। तो एक्टिविटी थर्ड में बोला गया है कि सूती कपड़े के टुकड़े से कोई धागा बाहर निकालना है और इसको क्या करना है, मेज पर रख के उसको खींचना है और फिर उसके बाद यह देखना है कि वो एक बार में निकल रहा है कि नहीं या टूट रहा है कि नहीं। तो यही एक्टिविटी में यहाँ पे दिखाया गया है कि तागे को पतले तंतुओं में विखंडित करना है और साथ ही तागा पतली लड़ियों में विखंडित हो जाता है। सुई में तागे को पिरोने, सॉरी फ्रेंड्स, सुई में तागे को पिरोने का प्रयास करते समय भी आपने ऐसा ही प्रेक्षण किया होगा कि कैसे उसमें मतलब कपड़े वगैरह जो है वो बनते हैं, तो वही सब बताया गया है। तो ये मतलब तंतु क्या है यही बताना, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि तंतु क्या है, एकदम स्मॉलेस्ट पार्ट होता है तंतु।
तो इसी टाइप से क्या है, वस्त्र तागों से मिलकर बनते हैं। वस्त्र जो होते हैं छोटे छोटे धागों से मिलके बने होते हैं और तथा तागे भी आगे तंतुओं से बने होते हैं। ये तंतु कहाँ से आते हैं? तो वही तंतु मतलब जैसे कि बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में टिश्यूज, वैसे ही कपड़े में क्या होते हैं, कपड़े धागों से और धागे जो हैं वो तंतुओं से बनते हैं। तो तंतु कहाँ से बनते हैं ये जानना है। तो कुछ वस्त्र जो होते हैं वो सूती होते हैं, रेशमी होते हैं, जूट से भी बनते हैं, ऊनी भी होते हैं। तो ये जो होते हैं ये तंतु पादपों से भी मिलके यानी प्लांट्स और एनिमल्स दोनों से बनते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, प्राकृतिक तंतु बोलते हैं, यानी नेचुरल जो टिश्यूज़ कह सकते हैं। तो रुई तथा जूट यानी पटसन, जिसको कुछ लोग पटसन बोलते हैं, ये क्या है, ये प्लांट से प्राप्त होने वाले तंतु के उदाहरण हैं, यानी कि पादपों से मिलते हैं। और जो ऊन हो गया, रेशमी जन, ऊन हो गया, रेशम हो गया, तो ये किससे बनते हैं फ्रेंड्स, ये जंतुओं से प्राप्त होने वाले तंतु हैं। और जो ऊन होता है, ऊन भेड़ बकरी अथवा बक, भेड़ अथवा बकरी की क्या होती है, कर्तित ऊन से प्राप्त होती है। इसमें इसे खरगोश या की तथा ऊँट के बालों से भी प्राप्त कर सकते हैं। रेशमी तंतु रेशम कीट कोकुन से खींचा जाता है और हजारों वर्ष तक वस्त्र निर्माण के लिए केवल प्राकृतिक तंतुओं का ही उपयोग होता था। लगभग सौ वर्षों से ऐसे रासायनिक पदार्थों जिनका स्रोत पादप अथवा जंतु नहीं है, उनसे तंतुओं का निर्माण किया जा रहा है। इन्हें संश्लिष्ट तंतु कहते हैं, जैसे पॉलिएस्टर, नायलॉन, एक्रिलिक संश्लिष्ट तंतुओं के क्या हैं, उदाहरण हैं। और यहाँ डायग्राम में आपको दिख रहा होगा कि एक मतलब कि कपड़े का ही उसमें चित्र बना हुआ है। तो इस टाइप से यहाँ पे कुछ पादप तंतु के बारे में हम पहले जानते हैं। तो पादप तंतु क्या होते हैं, सबसे पहले हम जान लेते हैं रुई के बारे में, जो प्लांट से मिलता है। तो रुई क्या होती है, जैसे कि रुई आपने कभी तेल के लैंपों या बत्तियाँ देखी होंगी, लैंपों के लिए जो बत्तियाँ बनाई जाती हैं, इन बत्तियों को बनाने के लिए क्या आप उपयोग में लाते हैं, तो उसमें हम रुई का प्रयोग करते हैं। रुई का उपयोग गद्दों, रजाइयों तथा तकियों में भी किया जाता है। कुछ रुई लीजिए और इसे खींच कर अलग करना है और फिर उसके बाद उसको क्या करना है, उसको प्रेक्षण करना, मतलब एक्टिविटी करनी है उसको। और ये छोटी लड़ियाँ, ये छोटी पतली लड़ियाँ जिन्हें आप देख रहे हैं, उन्हें कपास तंतुओं से बनी होती है। यहाँ पे कुछ डायग्राम में जैसे कि इसमें यहाँ पे दिया गया था वैसा ही इसमें बताया गया है। अब ये जानना है कि ये कहाँ से आता है, तो रुई कहाँ से आती है, तो रुई जो है वो खेतों में उगाई जाती है। साधारणतः कपास के पौधे वहाँ उगाए जाते हैं जहाँ की मिट्टी जो होती है काली होती है तथा जलवायु जो होती है वो उष्ण होती है, यानी गर्म होती है। क्या आपने कुछ ऐसे राज्यों के नाम बता सकते हैं? तो फ्रेंड्स जैसे कि आप महाराष्ट्र की बात कर लीजिए तो वहाँ पर कपास की खेती की जाती है। गुजरात हो गया, वहाँ पे भी कपास की खेती की जाती है, क्योंकि उन राज्यों में क्या है काली मिट्टी पाई जाती है। तो इस तरह से वहाँ पे कपास की खेती की जाती है। कपास जो है वो पादप के फल यानी कि कपास गोलक लगभग नींबू के जैसे गोल के माप के होते हैं, वो जब पक जाते हैं तो बीज टूट कर खुल जाते हैं और अब कपास जो है वो मतलब जो तंतुओं से बने बिनौले यानी कि कपास के बीज को देखा जा सकता है। तो जैसा कि यहाँ पे दिखाया जा रहा है डायग्राम में, ये एक टाइप जैसे लगता है कि कोई बर्फ़ हो, बर्फ़ के गोले टाइप के दिखते हैं। ये कपास का खेत दिख रहा है। साधारणतः इन कपास बालों से कपास को हस्त चयन द्वारा ही प्राप्त करते हैं, लेकिन आजकल क्या है मशीनों का भी यूज़ होने लगा है, जिसको कपास ओटना भी कहते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं क्या हो रहा है कि कपास को ओटा जा रहा है और उसके बाद इसका मशीन में भी उपयोग होता है। तो ये आप कपास ओटने का डायग्राम देख सकते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग मतलब तंतु की बात करें या एनिमल तंतु, जिसको एनिमल टिश्यू यानी तंतु कह सकते हैं, वो है फ़र्स्ट रुई था, सेकंड हम कह सकते हैं जूट या पटसन, कुछ लोग कुछ लोग पटसन भी बोलते हैं। तो पटसन जो है वो तंतु को पटसन पादप के तने से प्राप्त किया जाता है। भारत में इनकी खेती वर्षा ऋतु में की जाती है। भारत में पटसन को प्रमुख रूप से पश्चिम बंगाल, तो भारत में जैसे पटसन को प्रमुख रूप से पश्चिम बंगाल, बिहार और असम में उगाया जाता है। जैसा कि अभी मैंने जूट के लिए इसमें पूछा भी गया था कि आप कुछ कुछ राज्यों के नाम बताइए, और पटसन के लिए उसने कुछ राज्यों के नाम दे दिए हैं। तो पश्चिम बंगाल, बिहार और असम में उगाया जाता है। सामान्यतः पटसन पादप जो होते हैं फसल को पुष्पन अवस्था में ही काटते हैं। फसल कटाई के पश्चात पादपों के तनों को कुछ दिनों तक जल में डुबो कर रखते हैं। ऐसा करने पर तने क्या होते हैं, वो गल जाते हैं तथा पटसन जंतुओं से हाथों के द्वारा पृथक कर लिया जाता है, सॉरी पटसन तंतुओं से हाथों द्वारा पृथक कर लिया जाता है और वस्त्र बनाने से पहले इन सभी तंतुओं को तागों में परिवर्तित कर लिया जाता है। ऐसा कर ऐसा कैसे किया जाता है? तो उसके लिए जैसे कि कतली वगैरह, तकली जिसको कहते हैं, वो सब यूज़ की जाती है। तो सूती तागों की कताई कैसे की जाती है? आप स्वयं सूती तागा बनाने का प्रयास कर सकते हैं। जैसे कुछ रुई ले लीजिए, तो ये एक्टिविटी के बारे में इसमें बताया गया है। और इसी तरह से रेशों से तागे बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। जैसे रेस, जो रेशे होते हैं उनसे जो तागे बनते हैं उनकी प्रक्रिया को कताई बोलते हैं। और इस प्रक्रिया में रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हैं। ऐसा करने से रेशे आसपास आ जाते हैं और तागा बन जाता है। और ये तकली आपको दिखाई गई है, तकली का डायग्राम जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है फ्रेंड्स आपको। और कताई के लिए एक सरल युक्ति हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है, जिसे तकली कहते हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स चरखों का भी प्रयोग किया जाता है। चरखे के उपयोग को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता के आंदोलन के स्वतंत्रता आंदोलन के एक पक्ष के रूप में लोकप्रियता प्रदान की है की थी। उन्होंने लोगों को हाथ कते धागों से बुने वस्त्रों को पहनने तथा ब्रिटेन की मिलों में आयातित कपड़ों का बहिष्कार करने के लिए प्रोत्साहित किया था। खादी के प्रचलन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने 1956 में एक संगठन का निर्माण किया, जिसे खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग कहते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि चरखे का भी डायग्राम दिखाया गया है। और बृहद पैमाने में तागों की कताई का कार्य मशीनों की सहायता से किया जाता है। कताई के पश्चात तागों का उपयोग वस्त्र बनाने में कर, करते हैं। अब तागे से कैसे वस्त्र बनते हैं? तो तागे से वस्त्र बनाने की भी कई विधियाँ मतलब विधि होती है। तो इसमें दो प्रमुख विधियाँ होती हैं। एक होती है बुनाई और एक होती है बंधाई। तागे से वस्त्र कैसे बनते हैं? तो बुनाई में क्या होता है? <clears throat> बुनाई में जैसे कि आ, क्या होता है वस्त्र के दो सेटों को लेते हैं। जैसे बुनाई में वस्त्र तागों के दो सेटों जिन्हें एक साथ व्यवस्थित किया जाता है से मिलाकर बनते हैं। तागों के दो सेटों को आपस में व्यवस्थित करके वस्त्र बनाने की प्रक्रिया को वीविंग या वीविंग या बुनाई कहते हैं। तो इस तरह से क्या करते हैं कि बुनाई की जाती है। एक्टिविटी फाइव में बताया गया कि विभिन्न रंगों को मतलब लेना है और इस तरह से कुछ बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ बताई गई है तो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पर जैसे कलरफुल बनाने को लिए कहा गया है, कैसे कलरफुल बुनने की क्रिया क्रिया की जाती है वीविंग की, वो इसमें बताया गया है। और इसी ढंग से तागों को जो है, <clears throat> इसी ढंग से क्या करते हैं, तागों के दो सेटों को बुनकर वस्त्र बुने जाते हैं और तागे वास्तव में कागज़ की पट्टियों की तुलना में बहुत ही पतले होते हैं। वस्त्रों की बुनाई करघों पर की जाती है। करघे या तो हस्त प्रचलित होते हैं अथवा विद्युत प्रचलित होते हैं। हर आपने हथकरघा का नाम तो बहुत ही सुना होगा, वो बहुत फ़ेमस है। और इसी प्रकार से कुछ जो होते हैं वो लाइट से भी चलते हैं। तो यहाँ पे हथकरघा का डायग्राम आपको दिख रहा होगा। अब एक विशेष प्रकार की बुनाई भी होती है, जैसे कि स्वेटर बुना जाता है। इनकी बुनाई करने के लिए क्या होते हैं, एकल तागे का उपयोग करते हैं। जैसे ऊन आपने देखा ही होगा कि उसको लेकर के किस तरह से स्वेटर बुना जाता है। हमारी मम्मी लोग क्या करती हैं, उनसे उसको बुनती हैं। क्या जैसे कि फटे हुए मोजे होते हैं, अगर उसको खींच के देखिए तो उसमें से धागा निकल के बाहर आता है, एकल धागा यानी सिंगल धागा। तो उसी टाइप से क्या करते हैं, ऊन ऊन भी होता है सिंगल, और उसको लेकर के क्या किया जाता है, हाथों से या मशीनों द्वारा क्या की जाती है, उसकी बुनाई की जाती है। इस प्रकार बुनाई का उपयोग विभिन्न प्रकार के वस्त्रों के निर्माण में किया जाता है। इन वस्त्रों का उपयोग पहनने की विविध वस्तुओं को बनाने में करते हैं, जैसे कि स्वेटर, मफलर वगैरह, टोपी वगैरह बन जाती है। अब वस्त्र सामग्री का इतिहास क्या है कि जैसे वस्त्र सामग्री का इतिहास क्या है कि प्राचीन काल में लोग पहनने के लिए किस सामग्री का उपयोग करते थे। तो वस्त्रों के विषय में पूर्व ग्रामीणों से ऐसा प्रतीत होता है कि प्रारंभ में लोग वृक्षों की छाल, बड़ी बड़ी पत्तियाँ अथवा जंतुओं की चर्म तथा समूह से शरीर को ढकते थे। कृषि समुदाय में क्या होता है, बसना आरंभ करने के पश्चात लोगों ने पतली पतली टहनियाँ तथा घास को बुनकर चटाइयाँ तथा डालियाँ, डलियाँ बनाना सीखी। धीरे धीरे फिर डेवलपमेंट होने लगा, फिर लताओं और जंतुओं की ऊन अथवा बालों की आपस में ऐंठन करके लंबी लड़ियाँ बनाई गई, इसको बुनकर वस्त्र तैयार किए गए। इसी तरह से भारतवासी रुई से वस्त्र वस्त्र पहनते थे जो गंगा नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में उगाई जाती थी। तो आपको ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल गया कि रुई जो है वो गंगा नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में प्रारंभ में उगाई जाती थी। और फ्लैक्स भी क्या है, एक पादप ही है, मतलब प्लांट ही है जिससे प्राकृतिक तंतु प्राप्त होता है। प्राचीन मिस्र में वस्त्रों को बनाने के लिए रुई तथा फ्लैक्स की कृषि नील नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में की जाती थी। तो फ्लैक्स और रुई की पहले क्या, कहाँ पे कृषि की जाती थी? तो फ्रेंड्स नील नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में। और उसके पूर्व में भारतवासी जो रुई रुई बनाते थे वो कहाँ करते थे? नंगा, गंगा नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में। उन दिनों में लोगों को सिलाई करना नहीं आता था। उस समय लोग अपने शरीर के विभिन्न भागों को वस्त्र से क्या करते थे, बस ऊपर से ऐसे ढक लेते थे। वे शरीर को आच्छादित करने के लिए विभिन्न प्रकार के ढंगों का उपयोग करते थे। सिलाई की सुई के आविष्कार के साथ लोगों ने वस्त्रों की सिलाई करके कपड़े पहनने तैयार किए। पहले बस ऐसे ही क्या करते थे, ऊपर से ओढ़ लेते थे। लोगों को इस तरह से डिज़ाइनिंग कपड़े बनाने नहीं आते थे। जब सुई का आविष्कार हुआ तो लोगों ने सिलना शुरू कर दिया। इस आविष्कार के पश्चात सिले कपड़ों में बहुत सी विभिन्नताएँ आ गई, परंतु क्या यह आश्चर्यजनक बात नहीं है कि आज भी साड़ियाँ, धोतियाँ, लुंगी और पगड़ियाँ बनाने के लिए सिले वस्त्रों के रूप में उपयोग किया जाता है। जिस प्रकार समस्त देश में खाए जाने वाले भोजन में अत्यधिक विविधता देखने को मिलती है, ठीक उसी प्रकार वस्त्रों को पहनने की और उसको धारण करने की भी क्या होती है, विविधता देखने को मिलती है। तो जैसे कि कपास का गोला जो होता है उसको क्या करते हैं, ओटते हैं, रेश, रेशे को, रेशों की क्या की जाती है, कताई की जाती है, फिर उसके बाद उसका धागा बनता है, फिर धागों से क्या बनते हैं फ्रेंड्स, वस्त्र बनते हैं। और दो मेथड होते हैं, एक बुनाई और दूसरी होती है बंधाई। तो बुनाई का इसमें discussion किया गया था। बंधाई में क्या होता है कि वो जो कपड़े होते हैं उनको किस तरह से बांध के बनाना है उसी के बारे में बता, मतलब होता है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो जिसमें ये कुछ एक्सरसाइज दी हुई हैं। तो आप इनका स्क्रीनशॉट लेके अगर पूरी बुक को मेरे साथ आपने डिस्कस किया होगा साथ में तो आप उसको देख के फिर उसको क्या कर सकते हैं, इसका क्वेश्चन आंसर आप लोग लिख भी सकते हैं। जो सिक्स क्लास के स्टूडेंट हैं तो वो लिख भी सकते हैं इसको। और यहाँ पर भी कुछ एक्सरसाइज दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को फ्रेंड्स पूरा देखा करिए, अगर आप पूरा नहीं देखेंगे, वैसे भी मैं इसको शॉर्ट करके discussion करके ही आपको समझा देती हूँ, तो इतने में ही आप वीडियो को अगर पूरा देखेंगे तभी आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। तो फ्रेंड्स अब आज के लिए हमारा ये चैप्टर क्लोज़ होता है। तो अब नेक्स्ट चैप्टर को लेकर मैं अभी कुछ ही टाइम के बाद आऊँगी। तो फ्रेंड्स धन्यवाद।